जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, किसी भगत का हमारे पास जो है स्पेशली कॉल करके बताया गया कि भाई गुरुजी से ये वीडियो बनवाइए कि हम जो है हनुमान जी की पूजा करते हैं, अपने घर में जो है सात्विक पूजा करते हैं, पर हमारे शरीर पे कभी-कभी क्या होता है कि हमारे कुल देवी देवता या कोई ऐसा देवी की शक्ति आ जाती है जो तामसिक है, तो उस समय पे हमें कैसे क्या करना है, जैसे कि भोग की बात करें या भोग कैसा लगाना चाहिए, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पे अगर पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा सदैव आपके परिवार पर बनी रहे और मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता। सच्चाई है, इसमें कोई झुटलाई नहीं है, क्योंकि जब शरीर पर कई बार ऐसा होता है कि हम, हम अपने इष्ट देव धारण करते हैं हनुमान जी महाराज को, और लेकिन कई बार तामसिक प्रवृत्ति की शक्ति जो है हमारे शरीर पर वास करने लग जाती है। ऐसा कई बारी उन लोगों के साथ देखा जाता है कि जिसके खानदान के अंदर कभी कोई दैविक शक्ति इस प्रकार की तामसिक तौर पर पूजी जाती है। अगर वो तामसिक तौर पर कोई भी शक्ति पूजी जाती है तो आपका अब इस उलझन से किस प्रकार से छुटकारा पाए कि हम आराधना तो कर रहे हैं हनुमान जी की और शक्ति आ रही है तामसिक, तो क्या करें? अब तामसिक शक्ति को सात्विक किस प्रकार से कर सकते हैं? देखिए, इस मामले में आपकी भक्ति सबसे ज्यादा श्रेष्ठ होनी चाहिए। आपका आपके इष्ट के प्रति पूर्ण रूप का विश्वास और पूर्ण रूप का समर्पण। आपके खानदान में अगर कोई ऐसी शक्ति पूजी जाती है, देखो सम्मान तो शक्ति कोई खाने पीने की भूखी नहीं होती है। खानदान में अगर किसी ने कोई तपस्या करी है, याचना करी है, तो ये नहीं है कि उस शक्ति को आप खराब कर सकते हो। अगर आपके घर में कोई दैविक शक्ति की कृपा आ रही है और वो तामसिक तौर पर है, अगर वो ब-, कोई वैसी भेंट मांग रही है या कुछ है और आप हनुमान जी को अपना इष्ट देव धारण कर रखा है, लेकिन वो अब इसका सोल्यूशन हनुमान जी की शरण में ही जाकर आपको प्राप्त होगा। कैसे होगा? आपने क्या करना है, हनुमान जी के, अ, हनुमान जी के आगे आपने कम से कम ग्यारह पान के बेड़े रखने हैं। पान के बेड़े, ग्यारह पान के पत्तों के बेड़े आपने लगाने हैं खुद अपने हाथों से। उसमें कोई मिष्ठान नहीं लगाना, सिर्फ पान के पत्तों में आपने तीन तीन लौंग लगाकर ऐसे बेड़े बनाकर रख देने हैं हनुमान जी के श्री चरणों में।
हनुमान जी महाराज से प्रार्थना करनी है कि हे प्रभु, हे पवन पुत्र, आपने हर देवी देवता का सहयोग किया है, हर देवी देवता का उलझन से उनको निकाला है, प्रभु श्री राम को भी कष्ट मुक्त किया है और माता सीता को भी शोक से, इसलिए आपको सीता शोक विनाशक भी कहा जाता है और लक्ष्मण को प्राण बचाए हैं तो लक्ष्मण प्राणदाता भी आपको ही कहा जाता है। हे प्रभु, इस प्रकार की विडंबना मेरे साथ हो रही है, मेरे साथ इस प्रकार की दिक्कत उत्पन्न हो रही है, अब मुझे कोई सरल सा रास्ता बताइए ताकि मैं अपनी जो कुल देवी है या कोई शक्ति मेरे खानदान में चल रही है उसका भी मैं सत्कार कर सकूं और आपको भी अपना इष्ट धारण कर सकूं। कोई बीच का रास्ता दीजिए प्रभु, तो ताकि मेरा भी कार्य बन जाए और मेरे खानदान में कोई आट भी ना लगे। बात सच्ची है। अब इसके लिए हनुमान जी से प्रार्थना कीजिए, क्योंकि प्रार्थना में एक अपार शक्ति है। हनुमान जी ने पहले रावण के आगे प्रार्थना ही करी थी, उन्होंने उसे समझाया था, बहुत तरीके से समझाया था, बहुत सरलता से समझाया था। जब वो नहीं समझा तब उसने उन्हें क्रूरता दिखाई तो हनुमान जी ने गर्जना की। माना जाता है कि हनुमान जी की गर्जना, जब हनुमान जी ने अशोक वाटिका में गर्जना करी थी ना, तो गर्जना वातर से ही रावण सिंहासन से नीचे गिर गया था। तो आप सोच के देखिए, हनुमान जी की बल की तो कोई तुलना है ही नहीं किसी के साथ। हनुमान जी से की हुई प्रार्थना आपकी कुल देवी, इष्ट देव या आराध्य देव तक जरूर पहुंचेगी, ये हंड्रेड परसेंट है। अब उसके बाद आपकी कुल देवी में अगर कोई बकरे की या कोई इस प्रकार की, अगर आप कोई खानदान में जैसे कि पहाड़ी इलाकों में इस प्रकार की संचलन जो है चलता है और भेंट दी जाती है, तो उस प्रकार का आप ना देकर आप उस जगह पर नारियल की भेंट दीजिए। आप जो भी शक्ति आपके शरीर पर आती है आप उनसे प्रार्थना कीजिए। आप ये प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, हे देवता, मैं आपका सत्कार करता हूं, आपके दिव्य मंत्रों का भी जाप करता हूं और अपनी पीढ़ी में आपका स्वागत करता हूं, और लेकिन मैं तामसिकता की तरफ ना जाकर आपको सात्विक भोग जो है प्रदान करता हूं। उसके बाद आपने क्या करना है, जो नारियल है, नारियल की जो श्रीफल होता है नारियल, उसकी भेंट देनी है। भेंट देकर आपने उस देवी देवता जो भी उसका जो जल है, आपने उनकी मूर्ति पर स्पर्श कर देना है और प्रार्थना करनी है कि मेरे कुल की रक्षा कीजिए। और तीन नींबू, तीन नींबू लेकर आपने, अगर आप कोई देवी की पूजा कर रहे हो और वो तामसिकता तौर पर है या कोई भी हाँ माँ काली से, तो आपने नींबू लेकर आपने क्या करना है, चक्कू से उस नींबू को काट देना है।
माँ काली की कर।
और वो नींबू को काटने के बाद वहीं पर अर्पण कर देना है अपने देवता के चरण। इससे आपके देवता नाराज भी नहीं होंगे और जो उनका जो क्रोध है और तेज धार है वो आपके ऊपर आट भी नहीं लगेगी और विनम्रता हो जाएगी।
उनकी कोई आर्ट भी नहीं लगेगी।
और हनुमान जी महाराज आपकी रक्षा भी करेंगे और साथ में आपकी जो कुल देवी की आट बिल्कुल नहीं होगी, आप इस मुसीबत में पड़ ही नहीं पाओगे। और अपने ये लगाओ कि हाँ, तामसिकता ना तोड़कर आपने सात्विकता में अब धारण किया है। और सबसे बड़ी बात यह होती है कि कई बार देवता संतुष्ट नहीं होता है, ये भी मैं आपको बात बता देता हूं, क्योंकि कई बार आप सोचो कि कई बार वो जब ऐसी इस प्रकार का कार्य आप कर रहे हो तो अगर संतुष्टि नहीं होता है तो आपने क्या करना है, नींबू के अंदर लाल रंग का सिंदूर लगाकर भेंट देनी है, लाल रंग का सिंदूर लगाकर, तो आपके जो देवता है वो शांत होंगे और आपको किसी भी प्रकार का जो है क्रूरता की नजर से नहीं देखा जाएगा। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।